नमस्कार। सफ़ेद दाग vitiligo या leucoderma जिसे कहा जाता है, पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा इस चीज़ के जो पेशेंट है वो हमारे देश में है। ठीक, सफ़ेद दाग के जो पेशेंट्स होते हैं पूरी दुनिया में 70 मिलियन से ज़्यादा लोगों को ये सफ़ेद दाग की तकलीफ़ है। तो ये जो सफ़ेद दाग की समस्या होती है उसमें एक दवा है जो कि बहुत ही कमाल का काम करती है। इस दवा के जो पर्याय नाम होते हैं, पर्याय मतलब एक दवा, जैसे पानी को हम क्या बोलते हैं, जल भी बोलते हैं, नीर भी बोलते हैं, वाटर भी बोलते हैं, तो पानी के जैसे अलग अलग पर्याय नाम है। वैसे जब इस दवा के पर्याय नाम, मतलब एक दवा को और अलग अलग कितने नामों से बोला जा सकता है वो देखेंगे, तो उसमें इस दवा को श्वित्र भैषज्य कहा गया है। श्वित्र मतलब सफ़ेद दाग, भैषज्य मतलब औषधि। तो इसके पर्याय नाम में क्या बोला गया है कि सफ़ेद दाग की ये एक सबसे जो बेस्ट दवाइयाँ हो सकती उसमें से एक है। तो ये क्या है और इसके क्या-क्या सफ़ेद दाग के अलावा फ़ायदे हैं, सफ़ेद दाग में कैसे यूज़ करना है, पूरी जानकारी आज इस वीडियो में। स्वागत है आप सभी का Mishraveda में। मेरा नाम है डॉक्टर अरुण मिश्रा, मैं आयुर्वेदिक एमडी डॉक्टर हूँ और मुंबई में 2017 से प्रैक्टिस करता हूँ। आज हमारे क्लिनिक के बाहर ही एक ये दवा लगी हुई है, ये एक औषधि लगी हुई है, इसका नाम है काकोदुम्बर। जी हाँ, काको उदुम्बर। उदुम्बर करके भी एक दवा होती है जिसको हिंदी में कई बार गूलर ऐसे करके बोला जाता है। उसके जो फल होते हैं वो इससे बड़े होते हैं और ऊपर लगते हैं। बट इस दवा की काको काकोदुम्बर के विशेष खासियत ये है कि आप देखेंगे, मतलब ज़मीन में जहाँ से ये पेड़ उगता है वहाँ से लेके ऊपर तक हर जगह, जैसे कि आप इस वीडियो में देख पा रहे होंगे, हर जगह ये इस तरह के फल लगे हुए मिलेंगे। इसे काकोदुम्बर बोलते हैं। इसके पत्ते कुछ इस तरह के एकदम रफ ऐसे होते हैं, ठीक है, पीछे से भी एकदम रफ और आगे से भी इस तरह के इसके पत्ते होते हैं और फल ऐसे छोटे-छोटे ऐसे बहुत सारे फल मिलते हैं। मुंबई का, का या फिर महाराष्ट्र का जो पश्चिमी एरिया है वहाँ पर तो ये सबसे ज़्यादा, मतलब बहुत ज़्यादा उगने वाली ये औषधि है काकोदुम्बर। तो इसके पर्याय में, इसके सिनोनिम्स में एक चीज़ बोली है श्वित्र भैषज्य। सफ़ेद दाग में ये सबसे कमाल का काम करने वाली दवाइयों में से एक है। तो चलिए पहले इसकी क्या-क्या आयुर्वेदिक प्रॉपर्टीज़ है वो जान लेते हैं। इसके गुण बताते हुए आयुर्वेद में रुक्ष लघु ऐसे कहा गया है। रुक्ष अर्थात ये ड्राई होती है, लघु अर्थात हल्की होती है नेचर में, और तिक्त कषाय ऐसे टेस्ट बोले हैं कि मतलब थोड़ा सा कड़वा और कसैला इस टाइप का इसका टेस्ट होता है। बाय नेचर ये ठंडी होती है। तो ऐसे सभी लोग जिनको बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है, हीट की तकलीफ है, अल्सर्स हो जाते हैं, पसीना बहुत आता है, पसीने से दुर्गंध आती है। अब कई लोग जिनको सफ़ेद दाग होता है उनको सफ़ेद दाग का नाम सुनते लोग बोलते हैं ठीक है बाकुची यूज़ कर लो, बाउची यूज़ कर लो, पर वो जो बाकुची दवा है, ठीक, उस वो गर्म होती है नेचर में। तो जिनको सफ़ेद दाग है वो बोलते हैं जैसे ही हम ये तेल लगाते हैं तो हमारे सफ़ेद दाग की तकलीफ और बढ़ जाती है या इसकी गर्मी हमें बर्दाश्त नहीं होती। तो ऐसे लोगों को जिनको गर्मी बहुत लगती है, हीट की तकलीफ है, उन लोगों को ये नेचर में क्योंकि ठंडी है और सफ़ेद दाग पे बहुत अच्छा काम करती है तो उनके लिए ज़्यादा कमाल की दवा होगी, क्योंकि इसे शीत वीर्य बोला है, अर्थात ये ठंडी होती है। सफ़ेद दाग में जब आप इसको अगर तोड़ेंगे, जैसे कि अभी मैं इसको अगर तोड़ूं ऐसे, तो तोड़ने के बाद आप देखेंगे कि इसमें से इस तरह का कुछ दूध निकलता है, ठीक, ये ऐसा यहाँ पर ये दूध, इस तरह का कुछ ये दूध निकलता है इस दवा का, ठीक है। तो इसका जो दूध है, ये इसके जो फल ऐसे तोड़े जाते हैं ये कच्चे में, इसको उस सफ़ेद दाग की जगह पर लगाया जाता है, या इस पेड़ की जो छाल होती है उस छाल को भी निकाल के सफ़ेद दाग पे लगाते हैं, तो उस जगह पे छोटे-छोटे फोड़े आ जाते हैं और बाद में वो जब उड़ जाता है, उड़ जाने के बाद फिर नई जो नॉर्मल त्वचा आने में मदद मिलती है। साथ ही साथ इसके अगर पके हुए फल हैं, जिन लोगों को गले के यहाँ पे गांठ वाँठ आने की बहुत सारी छोटी-छोटी गांठ आने लग जाती है, गलगंड जैसी बीमारियाँ, तो उसमें पके हुए फल को भी पीस के लगाया जाता है। इंटरनल इसकी बात करें, अगर आप ओरल खाएंगे तो क्या-क्या फ़ायदा मिलेगा इसके, अगर आप फल खाने में यूज़ करते हैं तो। अनाह, उदर्द, अर्श, कामला, ऐसे करके शब्द आए। अनाह मतलब जिनको बहुत ज़्यादा पेट फूलने की तकलीफ़ है, जिनको पाइल्स होने की तकलीफ़ है, ठीक है, या जिनको पेट में बहुत बार गर्मी लगती है, पेट फूल जाता है, पेट में बहुत ज़्यादा जलन होती है, लीवर से रिलेटेड प्रॉब्लम है, तो इस औषधि से वमन, उल्टी भी अच्छे से होती है। और इसका पर मेन काम है विरेचन, लूज मोशन करा के जो भी आपके शरीर में दोष इकट्ठा हुए हैं जिसके कारण सफ़ेद दाग या कुछ भी, सपोज आपको पाइल्स हो रहा है, लीवर में तकलीफ हो रही है, उन सबको ये जो दवा है वो साफ करने का काम करती है। और यही अगर इसके पके हुए फल मिलते हैं वो अगर हम खाते हैं तो वो मधुर और बल्ले बोले हैं, मतलब मीठे होते हैं ये। इसके पके हुए फल खाने में ताकत बढ़ाने का काम करते हैं। शुक्र धातु को वृक्ष है तो शुक्र धातु को नरिशमेंट देने का काम करते हैं। और ऐसी लेडीज़ जिनको प्रेगनेंसी होने के बाद अगर उनको प्रॉपर मिल्क सिक्रीशन नहीं हो रहा है, दूध नहीं हो रहा है, तो उसको भी ये बढ़ाने का काम करती है। इस दवा का सबसे खास एक्शन रक्त और मेद, ये दो धातु के ऊपर है, मतलब रक्त रिलेटेड खून के खराबी के कारण होने वाली कोई भी बीमारी हो, चाहे आपको चर्म रोग हो रहा हो, खुजली हो रही हो, सफ़ेद दाग हो रहा हो, या कुछ भी तरह का आपको स्किन का इन्फेक्शन देखने मिल रहा हो, या फिर ब्लीडिंग होने की तकलीफ हो रही हो वेस्ट में, और अगर फैट बढ़ रहा है, चर्बी के चर्बी की गांठें होने लग गई हैं, मोटापा बढ़ रहा है, बहुत ज़्यादा पसीना आ रहा है, तो उसमें इसके कच्चे फल बहुत अच्छे काम करते हैं। और इसके अगर पके फल खाते हैं काकोदुम्बर के, शुक्र को बढ़ाने का काम करेंगे, ताकत बढ़ाने का काम करेंगे, और जो मिल्क सिक्रेशन है लेडीज़ में वो करने का मदद करेंगे। ये अच्छे से मल को क्लियर करने का काम करती है काकोदुम्बर, इस तरह की ये दवा है। कच्चे फल का भी अगर सफ़ेद दाग के पेशेंट हैं तो उनको देने के लिए हम यूज़ करते हैं। इस औषधि का मतलब इसके फल का और इसकी छाल का हम काढ़ा बनाकर जो भी सफ़ेद दाग के पेशेंट है क्या कर सकते हैं कि पहले तो इसका जो दूध होता है अगर आपके यहाँ अवेलेबल हो तो उस जगह पे जहाँ जहाँ सफ़ेद दाग है वहाँ पे इसके दूध को लगा सकते हैं, जिससे कि वो जो लेयर आई है वाइट, वो वाइट लेयर निकल जाएगी और मेलेनोसाइट्स का प्रोडक्शन बढ़ाने में ये मदद करेगी। एक ये प्रयोग। दूसरा, इसकी जो छाल होती है वो छाल को लेकर और इसके फल को लेकर, पत्तों को लेकर इन सब का पंचांग का मतलब जितना पॉसिबल हो उबाल कर इसका काढ़ा बनाते हैं और आरगवत नाम की जो औषधि होती है वो भी पित्त निकालने का काम करती है। तो पेट साफ करने के लिए ऐसे पेशेंट को हर दो दो महीने में ऐसे पेशेंट का विरेचन किया जाता है। मतलब पाँच दिन जैसे महातिक्त या पंचतिक्त घी पीने के लिए दे दिया, दो दिन मालिश किया और फिर इसी का काढ़ा पिला पिला के उनका पेट साफ करते हैं, जिससे कि वो जो सफ़ेद दाग की तकलीफ है वो जाने में उनको अच्छे से मदद मिल सके। तो सफ़ेद दाग के लिए श्वित्र भैषज्य ऐसे करके इसको औषधि बोली है। पंजाब, बंगाल, जो मध्य भारत है और साउथ इंडिया, इस जगहों पर ये बहुत ज़्यादा उगती है। तो ये एक कमाल की दवा है उन पेशेंट्स के लिए जिनको सफ़ेद दाग की तो तकलीफ होती है, पर सफ़ेद दाग के साथ साथ उनको गर्मी भी लगती है। ठंडी लग के सफ़ेद दाग है तो उसमें सोमराज जिसको कि बाकुची बोलते हैं बहुत अच्छा काम करता है, पर गर्मी भी लगती है और तकलीफ है तो इसको विरेचन करने के लिए या डेली यूज़ करने के लिए या लेप लगाने के लिए ये काकोदुम्बर एक कमाल की दवा है। आप में से जो भी आयुर्वेदिक वैद्य हैं अपनी प्रैक्टिस में ये ज़रूर यूज़ कीजिए। अगर आपके पास सफ़ेद दाग का कोई भी पेशेंट आता है या आपके घर के आसपास अगर आपको सफ़ेद दाग की तकलीफ है, दो से तीन महीने में इसके फल पक जाते हैं। खाने के लिए इसके फल ज़्यादा बड़े नहीं होते, इतने ही साइज़ के होते हैं, तो खाने में भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। कमाल का बल्य टॉनिक औषधि है जो कि शुक्र धातु तक जाके उसको नरिशमेंट देने का काम करती है। तो ये तो था काकोदुम्बर के बारे में। इससे रिलेटेड और कुछ डाउट्स है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, और बाकी आप कौन से टॉपिक पे वीडियोस देखना चाहते हैं वो भी आप सजेशन दे सकते हैं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।